Hello everyone, welcome to my channel. आज के वीडियो में हम जानेंगे ठौर को इंग्लिश में क्या कहते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। ठौर को इंग्लिश में stop, प्लेस, एकोमोडेशन या ओकेशन कहते हैं। Stop, प्लेस, एकोमोडेशन या ओकेशन। एक एग्जाम्पल से समझते हैं इसे। Example, you have to stop here and wait. यहाँ stop का मतलब है ठौर। उदाहरण, आपको यहीं ठौर और इंतज़ार करना होगा। इसी के साथ आज के वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching my videos.